What's up guys, welcome back to the video. So finally वो दिन आ चुका है जहाँ पर हम लोग जो है crystal opening करेंगे। एंड मैं जो है लिटरली काफ़ी टाइम से वेट कर रहा था कि सारे के सारे कीज़ जो है मेरे स्पेंड हो जाए। एंड आज एक आखिरी की आई थी। एंड लिटरली ये वाला साइड इवेंट ना काफ़ी लंबा था देखने जाओ, and on top of that कि ये काफ़ी लेंदी भी था, हर दिन थोड़ा बहुत जो है करना पड़ता था, या तो फिर कोई दिन मिस हो जाए तो 2 से 3 बार जो है कंटिन्यूस आपको खेलना पड़ता था। तो टोटल हमारे पास जो है वो 4 हीरोज़ एंड गॉड्स के क्रिस्टल है। तो पता नहीं इसमें से कितने हीरोज़ मिलेंगे, कितने गॉड टियर मिलेंगे और कितने टट्टी चैम्पियंस मिलेंगे। <laughs> सो वो तो देखना पड़ेगा। एंड साथ ही साथ ना मेरे पास 2 6 स्टार है कंफर्म है, और 5 जो है 5 स्टार है, 2 यहाँ से और 2 नेक्सेस है, तो उनको भी ओपन करेंगे क्योंकि मैं जस्ट सोच रहा था। And on top of that मैंने तो जो है जस्ट अभी एक्ट 6 चैप्टर 3 में भी आयरन मैन वाला क्वेस्ट डिफीट किया, मतलब एक्ट 6.3.4। एंड उसके बाद जो है मिस्टीरियो वाला बॉस है, तो उसके लिए मैं देख रहा हूँ कि मिल जाते हैं कोई अच्छे खासे चैम्पियंस तो काफ़ी अच्छा रहेगा। एंड साथ ही साथ ना अगर आपका ये जो है शार्ट जो है वो कम पड़ रहे होंगे, या तो फिर 1 या 200-300 शार्ट जो भी कम पड़ रहे होंगे, तो पता नहीं आपने ध्यान से देखा कि नहीं, स्टोर में जो है एक सेपरेट अवेलेबल है कि जहाँ से आपको थोड़े बहुत जो है एक्स्ट्रा शार्ट्स मिल जाएंगे। बट मैं वो ज़्यादातर के जो है रिकमेंड नहीं करूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हो हीरोज़ एंड गॉड्स के क्रिस्टल के शार्ट्स मिलेंगे, 15 यूनिट के 200 शार्ट्स मिलेंगे। मैंने सिर्फ एक ही स्पेंड किया है क्योंकि जस्ट मैं 200 शार्ट से दूर था एक क्रिस्टल फॉर्म करने के लिए। तो अगर कोई एक क्रिस्टल थोड़ा बहुत बचा हो फॉर्म करने के लिए तो आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो। एंड मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि सारे के सारे आप यूनिट स्पेंड कर दो। देखो यहाँ पर मैं कितने ख़रीद सकता हूँ, टोटल जो है 19 में और दूसरे खरीद सकता हूँ। एंड 200 यूनिट्स के मेरे को और 19 इंटू 2 मतलब 3800 के आसपास जो है वो शार्ट्स मिलेंगे। चाहूँ तो मैं खरीद सकता हूँ, बट मेरे को स्पेंड करना नहीं है, बेकार मतलब 200 यूनिट्स वेस्ट हो जाएंगे। तो मतलब अगर कम पड़े हो तो डेफिनेटली आप यूज़ कर सकते हो। And on top of that एक पूरा का पूरा फुल्ली फॉर्म्ड क्रिस्टल मिल जाएगा अगर आप सारे के सारे 20 आउट ऑफ 20 जो है खरीद लेते हो तो। सो देख लेते हैं यहाँ पर कौन कौन से क्रिस्टल्स है, क्रिस्टल क्या मतलब चैम्पियंस है। सो ब्लैक पैंथर है, ओजी वाला है, थॉर ओजी वाला है, and then Thor Jane Foster है, हॉकाई है, ठीक है, हल्क भी ठीक ठाक है। हल्क इमोर्टल चाहिए मेरे पास 5 स्टार में भी अवेलेबल नहीं है। रैग्नारॉक चाहिए वो भी अवेलेबल नहीं है मेरे पास। Captain America, Infinity War भी 5 और 6 स्टार दोनों में नहीं है। मोजो नहीं है, लॉन्ग शॉट 5 स्टार में है, the hood वो भी नहीं है। हुड मिल जाता तो भी अच्छा होगा। गोस्ट राइडर है, अनाइलस है, she Hulk है, कैप्टन मार्वल है, 5 स्टार में नहीं है, 6 स्टार में है, टाइग्रा, आयरन थिंग और आयरन मैन, और 6 star Ghost Rider is not included. Okay, so 12 crystal है, पता नहीं कौन से कौन से नए नमूने देखने को मिलेंगे। पहली बात ऊपर से 6 स्टार काफ़ी रेयर मिलेंगे, बट फिर भी हमारे पास जो है I guess 4.5% chance है कि जो है हमको 6 स्टार मिले। लास्ट वाली ओपनिंग में ठीक ठाक से नहीं मिले। नाइस, टाइग्रा पहले मेरे पास थी नहीं, अभी है, तो शायद सिनर्जीज के लिए यूज़ कर पाऊँगा मैं। And on top of that tiger को खेलने के लिए उसको उसकी प्ले स्टाइल आनी चाहिए। अभी पता नहीं मैं उसको जो है खेलूँगा एक्चुअल में यूज़ कभी करूँगा या नहीं, who knows, but शायद मैं उसको सीखना भी जाऊँ। पर मेनली 5 स्टार में ना प्रॉब्लम यही है कि मेरे को फिर थोड़ा एटलीस्ट रैंक 3 या रैंक 4 लेके जाना पड़ेगा। And we literally awakened her, एक के बाद एक 5 स्टार टाइग्रा, तो definitely she is good. And या अब शायद ऐसा लग रहा है कि मतलब गेम मेरे को पुश करे कि जा भाई तेरे को मैं चैंपियन दिया, उसको ड्यूप भी कर दिया, अब तो खेल ले। <laughs> सो देखेंगे शायद कैसा होगा कैसा नहीं, मेरे को लिटरली कुछ भी नहीं पता कि उसको खेलना कैसा है। And 5 star long shot, 3 5 star एक के बाद एक, so that is definitely nice. And first time awakening नहीं है, ये लेवल 60 पर गया है। And I guess long shot को उसकी अवेकनिंग की ज़रूरत होती नहीं है जितना मेरे को पता, मतलब डैमेज के हिसाब से तो एटलीस्ट नहीं होती, या तो फिर होती है पता नहीं। अभी काफ़ी टाइम हो गया मैंने लॉन्ग शॉट को नहीं खेला। By the way long shot जो है जिस टाइम पे फीचर्ड क्रिस्टल में निकला था उसी टाइम मेरे को मिल गया था as a 5 star. And 4 star है कैप इन्फिनिटी, और ये एक सिग्नेचर लेवल होगा, मैक्स क्रिस्टल होगा, यस। एंड मेरे ना आईसो भी अभी ख़त्म हो रहा है, लिटरली सिर्फ 400 आईसो बचे हैं। एंड वो भी थोड़ा मतलब लेवल 5 के आईसो ही है, बट सिर्फ 400 पड़ा है। मैंने लिटरली कोई भी ओपनिंग अच्छी खासी की ही नहीं है। 5 स्टार थिंग मेरा सिग 200 है, तो एक और मैक्स सिग्नेचर एबिलिटी क्रिस्टल मिलेगा। अभी भी कोई टाइप का 6 स्टार नहीं मिला है। एंड 6 स्टार के ड्रॉप रेट्स वापस दिखा दूँ आपको, देख सकते हो 4.5%, 4.5% है। तो यह काफ़ी रेयर है बट ठीक है। कैविलियर वालों का जो है 6 स्टार मिलने का चांस थोड़ा बहुत अच्छा है। एंड ग्रैंड मास्टर वाले क्रिस्टल, मतलब अनकलेक्टेड वाले, सॉरी ग्रैंड मास्टर भी नहीं, अनकलेक्टेड वालों के लिए I guess 2% chance है कि उनको 6 स्टार मिले। एंड ये भी एक और जो है हमको मैक्स सिग्नेचर एबिलिटी क्रिस्टल मिला है, ये बेकार ऑफर है, हट इधर से। And moving going on further, और भी 6 क्रिस्टल बचे हैं इसको लेके। लास्ट वाला पॉप करें क्या? लास्ट वाले 3 पॉप कर देंगे, देखेंगे क्या मिलता है क्या नहीं। एंड वैसे भी जो है 6 स्टार्स तो है ही हमारे पास, एक 3 स्टार मिला है, चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है, कम ज़्यादा जो है मिलता ही रहता है हर बार। Next further moving on, मैं ज़्यादा इसको स्पिन करने के लिए रख नहीं रहा हूँ, मेरे को ना चाहिए ये इमॉर्टल हल्क और नॉर्मल हल्क मिला है। नॉर्मल हल्क का भी अच्छा खासा यूज़ है मेरे पास। अभी कहाँ पर बताऊँ, एक्ट 6.1 या तो फिर 6.2 में कहीं पर वो वाला नोड है, इक्रिस नोड है, जहाँ पर अपोनेंट को जो है हमको फ्यूरी बफ्स मिलते हैं। एंड हल्क की एबिलिटी है कि जितने फ्यूरी बफ्स होंगे तो पर फ्यूरी बफ के हिसाब से उसको क्या मिलेगा कि चांस मिलेगा कि वो अपोनेंट को स्टन कर सके। तो जितने ज़्यादा फ्यूरी बफ्स होंगे तो उतना ही उसका स्टन कंटिन्यूस रहेगा। तो शायद I guess मैं इसको अपग्रेड करूँगा, शायद काफ़ी ज़रूर हो सकता है। I guess 6.2.1 में ही है, फर्स्ट वाला ही है, पता नहीं अभी ठीक से याद नहीं आ रहा है कौन सा वाला क्वेस्ट था X6 का। अरे हमने ये कर दिया, कोई बात नहीं, लास्ट दो वाले पॉप कर लेंगे, होता है मेरा ध्यान नहीं था। And nice, we awakened in. So इस वाले ओपनिंग में तो काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, 5 स्टार के तो काफ़ी सारे अच्छे मिले, Hulk rage. And lastly pop open कर लेते हैं, देखते हैं इस बार तो कोई 6 स्टार अभी तक नहीं मिला है। And 1 new champion, okay एक हॉकाई मिला है शायद, यस। एंड <laughs> एक 4 स्टार हो गई और एक 5 स्टार हॉकाई मिला है। सो हॉकाई तो ठीक ठाक है, उसका जो है कह सकते हो कि उसका जो पावर ड्रेन है SP1 से वो एक काफ़ी अच्छा खासा है। एंड 1000 6 स्टार शार्ड्स मिले हैं सिर्फ हमको 5 स्टार को डुप्लीकेट करके। टाइग्रा एक मिली and on the spot awaken हो गई। सेम हल्क को जो मिला है हमको वो ऑन the spot awaken हो गया एक के बाद एक। So nice, that is so nice. And ISO भी काफ़ी सारे हो गए, साइंस का 96 ISO हो गए, चलो कोई बात नहीं, ISO और जमा हो रहे हैं। एंड इसके बाद जो है हम लोग जाएंगे यहाँ पर 5 स्टार में। 5 स्टार में यार ऑलमोस्ट 700 जो है ये चाहिए, देख लेता हूँ शायद मैं कहीं से अगर ला पाऊँ। Let's see अगर कोई भी मैक्स सिग्नेचर एबिलिटी क्रिस्टल है 11 है I guess हम 6 5 स्टार क्रिस्टल ओपन कर सकते हैं। नाइस, 41,000 हो गए। देखा एक मैं यूजुअली ना मैं सारे के सारे क्रिस्टल ये ओपन कर देता हूँ, मैक्स एबिलिटी वाले क्रिस्टल, क्योंकि मैं बचा के नहीं रखता बस। बट इस महीने ना मैं लिटरली कोई भी टाइप की ओपनिंग की नहीं है, सो इसलिए मैं जो है अभी ओपन कर पाया। अच्छी बात है, 6 क्रिस्टल ओपन हो जाएंगे। सो सारे के सारे जो है वो ये कर लेते हैं, लोड कर लेते हैं। एंड ऑब्वियसली मैं हर बार बेसिक के लिए ही जाऊंगा। फीचर्ड आप जा सकते हो, आपकी मर्ज़ी है, बट फीचर में जो आपको चैम्पियन चाहिए वो ऑलमोस्ट काफ़ी रेयरली मिलता है, आपका नसीब होना चाहिए ऊपर से। सो एंड मेरे को ना अभी ये 5 स्टार वाले में से 2 चैम्पियन काफ़ी ज़्यादा चाहिए। Iron Man Infinity War nice, वो नहीं था मेरे पास एंड वो भी मिला है मेरे को। बट उसका बताऊँ ना अभी तो इतना कुछ खास यूज़ होता नहीं क्योंकि वॉरलॉक आ गया है, तो वॉरलॉक काफ़ी सारा जो है टेक चैम्पियन में काफ़ी सारी एबिलिटीज़ वो कवर कर लेता है, भले वो हील ब्लॉक हो या तो फिर डैमेज हो, डैमेज वाइज की भी उसका काफ़ी अच्छा खासा है, आर्मर अप है उसके पास, तो जो है आयरन मैन इन्फिनिटी वॉर जो है ढक जाता है। Cosmic Ghost Rider finally, oh my god seriously आज जाके मिला है कॉस्मिक गोस्ट राइडर। <laughs> ओ हो, ओ my God, आज जाके मिला है कॉस्मिक गोस्ट राइडर। कहाँ था भाई तू इतने सारे दिन? <laughs> मैंने तो इसके ना फीचर क्रिस्टल भी ओपन नहीं किए थे क्योंकि मेरे को पता था कि अगर मैं फीचर क्रिस्टल के लिए जाऊंगा तो मेरे को ये मिलने नहीं वाला है, क्योंकि उसके पहले I guess मैं जब प्रोफेसर एक्स और अपोकलिप्स के लिए गया था 5 स्टार में, लिटरली कुछ नहीं मिला था मेरे को वहाँ पर। एंड फीनिक्स ये शायद अवेकन्ड होगी, फर्स्ट टाइम अवेकन्ड है, तो फर्स्ट टाइम अवेकनिंग मोस्टली हर बार अच्छी होती है। अरीना में थोड़ा बहुत ये मिल जाएगा, बट रिसेंटली अरीना में जो है मैं खेल नहीं पा रहा हूँ क्योंकि अभी तो पेरी बग चल रहा है और एंड ऊपर से SP bug भी चल रहा है, बीच बीच में कभी कभी आता है। तो I guess ये हॉट फिक्स जो है वो अभी 10 एक दिन में आसपास कहीं पर भी आ जाना चाहिए। एंड और कौन सा मिल रहा है, स्पाइडर हैम, ये इसको अवेकन करता है फर्स्ट टाइम एंड ये मेरे पास रैंक 4 में अवेलेबल है एंड अभी तो काफ़ी अच्छा खासा यूज़ हो रहा है उसका। तो लिटरली चैम्पियंस तो काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, 2 पहली बार आए एंड 2 पहली बार अवेकनिंग है। सो crystal opening काफ़ी बुरी नहीं जा रही है, जितनी बुरी जा सकती थी उससे लिटरली काफ़ी कम बुरी जा रही है। एंड 2 हमारे पास नेक्सस है, देखेंगे नेक्सस में क्या मिलेगा। डायरेक्टली पॉप ओपन कर लेते हैं, इसको स्पिन करने का कोई मतलब नहीं है। सो ओके, मैन गॉग है, केबल है एंड आयरन फिस्ट है। सो केबल की सिग्नेचर एबिलिटी I guess, रुको जस्ट रुको, मैं यहाँ पर ना एंट में खोल के देख लेता हूँ कि उसको एबिलिटी अवेकनिंग की कितनी ज़रूरत है। वैसे तो अवेकन आप देख ही रहे हो, बट मैं सोच रहा हूँ कि उसको सिग्नेचर लेवल चाहिए या नहीं। वैसे केबल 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 ये रहा, टेक्नो ऑर्गेनिक नहीं, मतलब सिर्फ क्या कहते हैं उसका वही चांस मिलता है, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो ऑब्वियसली मैनगॉग के लिए जाएंगे। आयरन फिस्ट एकदम सा बेकार है, बट चलो कोई बात नहीं, देख लेंगे। इनविजिबल वुमन सिम्बियोट सुप्रीम है and then old man Logan है। तो I guess मैं सिम्बियोट सुप्रीम के साथ जाऊंगा क्योंकि वो सिग 140 पर है एंड उसके बाद और 2 बार मिले तो सिग्नेचर लेवल 200 पर मिल जाएगा। तो ठीक है, 160 पर गया एंड एक और न्यू चैम्पियन मिला मैनगॉग, जो कि वैसे भी काफ़ी बेकार है बट शायद उसको फ्यूचर में बफ मिल सकता है, तो वो एक हो जाएगा। सो 26,000 6 स्टार शार्ड्स है हमारे पास, 2 हम लोग ओपन कर पाएंगे। एंड अभी जो है काफ़ी दग दग हो रही है। <laughs> Let's see क्या मिलता है क्या नहीं। मेरे पास ना लिटरली अभी काफ़ी कम जो है 6 स्टार अवेकन्ड है। एक मैन थिंग अवेकन्ड है, एक क्या कहते हैं अपना ये लूक केज अवेकन्ड है, और ऑन टॉप ऑफ that ये अपना कौन क्या मिल रहा है, क्या मिल रहा है, राइनो। ठीक है अभी मतलब बेसिक है काफ़ी, ठीक भी नहीं है, उससे भी बुरा ही है। सो I guess हमारा 5 स्टार ओपनिंग अच्छा था तो इसलिए हमको 6 स्टार में कचरा मिल रहा है। या एगोन अवेकन्ड है, या ऐसे करके जो है 3 चैम्पियंस अवेकन्ड है। एंड ये एक और नया चैम्पियन मिला है। पता नहीं देखते क्या मिलेगा क्या नहीं। वॉस्प तो अभी भी नहीं मिली है, मेरे को चाहिए है। मिस्टर फैंटास्टिक ओके हम ले लेंगे। अभी तो वैसे भी ये बफ हुआ है तो लिटरली काफ़ी अच्छा है। मेरे पास 5 स्टार में है, अवेकन्ड है, बट या मिस्टर फैंटास्टिक एक्चुअली एक काफ़ी अच्छा पुल है क्योंकि उसके एबिलिटीज़ जो है वो मैं उसको ना बेसिकली अभी वो रैंक 4 के इक्विवेलेंट है, तो मैं उसको जो है गेम में ला सकता हूँ। कैवेलियर वाले इवेंट क्वेस्ट जो है मैं उसको कंप्लीट कर सकता हूँ। तो 2 साइंस चैम्पियन मिले एंड साइंस चैम्पियन मेरे पास और भी है, चलो नहीं मतलब बन रही है और उसका रोस्टर बन रहा है, ये देखो ये दोनों मिले। तो मिस्टर फैंटास्टिक देखने जाए तो काफ़ी अच्छा पुल था। एंड ये थी मेरी <laughs> इस महीने की ओपनिंग। एंड होपफुली अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, एंड अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। टिल then मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।